Hey everyone, welcome back my channel. आज के इस video में आप सीखेंगे Afgani salwar बनाने के सबसे आसान तरीका। तो Afgani salwar बनाने के लिए मैंने लिया है ब्लैक कलर का रियोन फैब्रिक। मैंने ढाई मीटर रियोन का फैब्रिक लिया है, लेकिन हमारा यूज ओनली दो मीटर ही होगा। तो दो मीटर में से हम एक प्यारा सा Afgani salwar बनाकर रेडी कर सकते हैं। किस तरह से करना है मैं आपको बताती हूँ। तो गाइस, सबसे पहले हमने अपने फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए, हमने अपने फैब्रिक को इस तरह से चौड़ाई में फोल्ड कर लेना है। यहाँ से इसको हम यहाँ से अच्छे से फोल्ड करेंगे। उसके बाद में हमने पूरे ही फैब्रिक को इस तरह से एक बार और लंबाई में फोल्ड करना है। तो इस तरह हमारा फैब्रिक डबल फोल्ड हो जाएगा। ये देखिए, अब हम इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। तो देखिए गाइज, हमने अपने फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लिया है। ये हमारी ओपन वाली साइड है। ये देखिए, डबल फोल्ड हमारा फैब्रिक है। तो हमने इस साइड से, ओपन साइड से ही अपनी मार्किंग शुरू करनी है। तो सबसे पहले गाइज, हमने ऊपर की साइड में ढाई इंच पर इस तरह से मार्क कर लेना है। ढाई ढाई इंच पर हम ऊपर की साइड में मार्क करेंगे। ये मार्क हमने करना है नेफा फोल्ड करने के लिए। देखिए, इस मार्क को मिलाकर हमने यहाँ से लाइन अप कर लेना है। तो ये हमारा ऊपर की साइड में एक्स्ट्रा फैब्रिक हो गया इलास्टिक डालने के लिए या फिर नेफा फोल्ड करने के लिए। अब हम इसी निशान से नीचे की साइड में लंबाई का निशान लगाएंगे इस तरह से। तो देखिए गाइस, हमने जितनी भी रेडी लंबाई रखनी है, जैसे मुझे 38 रखनी है तो हमने 38 में से ढाई इंच माइनस करना होगा, क्योंकि हम इसमें ढाई इंच की मोहरी लगाएंगे। तो ढाई इंच माइनस करके मैंने 35 इंच पर इस तरह से मार्क कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ऐड करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर हम एक इंच रखेंगे मार्जिन के लिए। तो हमने इस तरह से लंबाई का निशान लगाना है। इन दोनों ही निशान को हम लाइन अप कर लेंगे। अब हम ऊपर की साइड से हिप का निशान लगाएंगे। तो जो भी आपका हिप साइज है उसका एक चौथाई हमने लेना है। तो मैं यहाँ पर 36 का एक चौथाई 9 इंच लूँगी और उसमें 7 इंच की हमने लूजिंग रखनी है। तो इस तरह से हमने पहले इसमें 9 इंच पर निशान लगाना, उसके बाद में हम 7 इंच की लूजिंग रखेंगे। तो टोटल मेरा 16 इंच हो गया। 16 इंच पर हमने हिप का निशान लगाया। अब यहाँ से हम क्रोच एरिया का निशान लगाएंगे। क्रोच एरिया भी हमने सेम तरीके से लेना है। जो भी आपका हिप का साइज है उसमें हमने 2 इंच एक्स्ट्रा करना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर 9 में 2 इंच एक्स्ट्रा कर लिया है। तो 11 इंच पर हमने क्रोच एरिया का निशान लगाना है इस तरह से। अब हम इस निशान को एल शेप में आगे की साइड में बढ़ा लेंगे। इस निशान को हमने 2.5 इंच तक ही बढ़ाना है। ये देखिए, यहाँ से हम क्रोच एरिया की गोलाई दे देंगे इस तरह। इसके बाद में हमने नीचे की साइड मोहरी का निशान लगाना है। तो देखिए, मोहरी हम थोड़ी चौड़ी रखेंगे क्योंकि हमने इसमें प्लेट डालनी है। तो मैं 16 इंच की मोहरी रख रही हूँ। 15 इंच की हमारी मोहरी होगी और 1 इंच एक्स्ट्रा होगा मार्जिन के लिए। अब हमने इस तरह से दोनों निशान को ऊपर तक मिला देना है। ये देखिए, इस निशान को हम हाथ से भी लगा सकते हैं, हल्की सी गोलाई देते हुए बिना स्केल के। तो देखिएगा जिस तरह से हमारी मार्किंग हो चुकी है, ऊपर की साइड में हमने नेफा फोल्ड करने के लिए ढाई इंच एक्स्ट्रा रखा है, नीचे की साइड में हमने एक इंच मार्जिन रखा है और मोहरी के लिए हमने ढाई इंच कम करके इसकी लेंथ ली है। तो देखिएगा जब हमने कर लिया इस फैब्रिक की यहाँ से cutting, हमारे दोनों ही पार्ट्स कट कर हो चुके हैं रेडी इस तरह से। अब हम आपको इसकी stitching भी बता देते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका इसकी stitching का भी है। यहाँ पर हम इस तरह से इसमें प्लेट डालेंगे। तो चलिए हम इसकी stitching शुरू करते हैं। उसके लिए हमने दोनों ही पार्ट्स को एक दूसरे के आमने सामने उल्टा करके रख लेना है। हमारे फैब्रिक को हमने उल्टी साइड से रखना है इस तरह से एक दूसरे के आमने सामने, और दोनों ही पार्ट की हमने क्रोच एरिया को इस तरह से पकड़ना है और उनको मिलाकर यहाँ पर हमने सिलाई लगा देनी है। दूसरी साइड से भी हमने बिल्कुल इसी तरीके से दोनों क्रोच एरिया को इस तरह से मिलाना है और यहाँ से हमने इसको स्टिच करके रेडी करना है। तो देखिएगा गाइस, हमने दोनों ही पार्ट्स के क्रोच एरिया को स्टिच कर लिया है इस तरह। ये देखिए काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ में हमने इनको स्टिच किया है। अब हम ऊपर की साइड में जो हमने ढाई इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखा था नेफा फोल्ड करने के लिए, तो अब हम इसको भी फोल्ड करेंगे। पहले हमने हाफ इंच इसको फोल्ड करना, उसके बाद में दो इंच इसको और फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो हमने चारों साइड इसमें सिलाई लगाकर इसको रेडी करना है। तो देखिए गाइज, मैंने इस तरह से नेफा फोल्ड कर लिया है, हमारा यहाँ तक स्टिच हो चुका है। यहाँ पर हमने थोड़ा सा खुला भाग रखा है इलास्टिक को इंसर्ट करने के लिए। अब हम नीचे की साइड में मोहरे को रेडी करेंगे। तो मोहरे रेडी करने के लिए हम चलते अपनी मशीन के पास में और आपको दिखाते हैं किस तरह से हमने इसमें मोहरे को अटैच करना है। तो गाइस देखिए, हम आ चुके हैं अपनी मशीन के पास में और मैंने दो मोहरी पहले से रेडी करके रखी है। किस तरह से की है मैं आपको बता देती हूँ। हमने फैब्रिक के दो पीसेस को कट करना है, जिसकी लंबाई पंद्रह इंच और चौड़ाई रखनी है छः इंच। ये देखिए, अब इस फैब्रिक को फोल्ड करके हमने सेंटर में इस तरह से मार्क करना है और एक साइड में जिस साइड हमारी ऊपर आएगी उस साइड में हमने ढाई इंच की इस तरह से पेस्टिंग की पट्टी को पेस्ट कर लेना है। ये देखिए, अब दोनों ही साइड में हमारा हाफ हाफ इंच इस तरह से मार्जिन के लिए छूट जाएगा। ढाई इंच पर हमने इस तरह से पेस्टिंग को पेस्ट किया है। तो देखिए गाइस, अब हमने इस तरह से अपनी पट्टी को उल्टा करके रखना है। जिस साइड हमारी पेस्टिंग नहीं है उस साइड से हमने इसको रखना है। ये देखिए, इसके ऊपर हमने अपने मोहरी को रखना है। तो मोहरी को हम इसके ऊपर सीधा करके रखेंगे। ये देखिए, सीधी साइड से हमने अपने मोहरी को रखना है। ये देखिए कुछ इस तरह से। और इसको रखते हुए हमने यहाँ पर हल्की हल्की सी प्लेट डालनी है, लगभग हाफ हाफ इंच की यहाँ पर प्लेट डालनी है इसमें, और इसको हमने स्टिच करना है। तो चलिए हम आपको प्लेट डालकर दिखा देते हैं। तो देखिए गाइज, इस तरह से हमने छोटी छोटी सी लगभग हाफ हाफ इंच की इसमें प्लेट डालनी है और पूरी मोरी पर इसको स्टिच कर लेना है। ये देखिए, हमने अपने सलवार को सीधी साइड से लेना है इस तरह, ये देखिए। तो इसको स्टिच करने के बाद में अब हम इस मोहरी वाली पट्टी को बाहर की साइड में सीधा कर लेंगे, ये देखिए। और सीधा करके हमने हाफ इंच इसको फोल्ड करना है और फिर इसको एक बार और फोल्ड करेंगे और इस तरह सीधी साइड इस पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई के साथ में मैंने गोटा पट्टी ली है सिल्वर कलर की, इसको भी हम इसी के साथ में स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, इससे इसका लुक और भी ज़्यादा प्यारा आएगा। तो हमने इस तरह से इस गोटा पट्टी को स्टिच कर लेना है। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा प्यारा हमारा इस Afgani salwar का लुक आने वाला है। तो देखिएगा जिस तरह से हमने इसको स्टिच कर लेना है। दूसरी साइड भी बिल्कुल इसी तरीके से हम इस गोटा पट्टी को स्टिच कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो हमारी मोहरी बन चुकी है। देखिए कितनी प्यारी हमारी मोहरी बनकर रेडी हुई है। बिल्कुल इसी तरह से हमने दूसरे पाँचे के मोहरी को भी रेडी कर लेना है। तो देखिए गाइज, हमारे दोनों ही पाँचे रेडी हो चुके हैं और आप देख सकते हो दोनों ही मोहरी एक दूसरे के आमने सामने हैं। दोनों ही प्लेट्स का जो मुंह है अंदर की साइड को आया है। हमने इसी तरह से एक साइड में ही प्लेट्स को डालना है। अब हमारी बचती है ओनली बीच वाली सिलाई। तो हमने इस तरह से अपने Afgani salwar को उल्टा कर लेना है और इसमें यहाँ से यहाँ तक इस तरह से सिलाई लगाकर इसको स्टिच कर लेना है। तो हमने इस तरह से इसको भी स्टिच करके रेडी कर लेना है। तो चलिए हम आपको इसको रेडी करके दिखाते हैं। ऊपर की साइड भी हम इसमें इलास्टिक डालकर इसको रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा Afgani salwar रेडी हो जाएगा। तो चलिए, तो देखिए गाइज, हमने ऊपर की साइड में इलास्टिक को डालकर इसको रेडी कर लिया है। नीचे की साइड में हमने सिलाई लगाकर इस सलवार को कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए इस तरह से बहुत ही ज़्यादा प्यारा लुक हमारे सलवार का आया है। इस तरह से आप बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से Afgani salwar को बनाकर रेडी कर सकते हो। मैं आपको इसको वियर करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए गाइज, कितना प्यारा लुक इस सलवार का आया है। और इस तरह से अगर आप सलवार बनाओगे तो बिल्कुल भी इसमें कहीं से भी खिंचाव नहीं होगा, मोहरी की साइड से या फिर किसी भी साइड से बहुत ज़्यादा प्यारा इसका लुक आएगा। तो मेरे तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video pasand आई है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए। मिलते हैं हम आपको अपनी नई video में एक नए design के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।